हमारी कुछ मान्यताएं हैं कि हमें हर साल सत्य नारायंट पूजा करनी चाहिए या नए घर में जाने से पहले वास्तु पूजा या वास्तु शांती करनी चाहिए ठीक है कम से कम मराथी लोगों की इस तरह की परंपरा है, जैसे ग्रह शांती ठीक है अब सभी पूजाएं इससे फर्क नहीं पड़ता कि आप कितनी सत्यनाराइंड की पूजा करते हैं जो असत्य आप रोजाना अपने जीवन में पैदा कर रहे हैं कोई सत्यनाराइंड पूजा आपको बचा नहीं सकती सबसे बड़ी सत्य नारायन पूजा जो आप कर सकते हैं वो है आप कम से कम खुद के साथ सच्चे रहें आप दूसरों के साथ सच्चे नहीं बन पाते मैं आपको उसकी अनुमती दे दूँगा पर कम से कम आपको खुद के साथ सच्चा होना चाहिए हाँ या नहीं ये एक अद्भुच सत्य नारायन पूजा होगी जो उसी समय पर इनाम देगी वैसे भी आपकी सत्य नारायन पूजा आप खुद नहीं करते कोई और इसे आपके लिए करता है शायद उसे फाइदा होगा पर आपका पता नहीं आप धुएं का सामना करते हैं और आपको खांसी हो जाती है अगले दिन आपके नाक में नसे सूज कर लाल हो जाती है आम तोर पर आपके घर में सत्य नारायन पूजा का धुआ भर जाता है धुआ नहीं होता अच्छा आप धुएं का उप्योग नहीं करते हैं ओ, दक्षण में धेर सारा धुआ होता है हाला कि अब वे इसे कम से कम कर रहे हैं लेकिन प्राचीन पूजा बेशुमार धुएं के साथ हुआ करती थी अगर सत्यनाराइंड समार्ट है तो वे इसके नजदी कभी नहीं आएंगे आप सत्यवादी बनिये, ये सबसे बड़ा सत्यनाराइंड वरत है जो आप ले सकते हैं यह आप उनकी तरह बन जाएए, कम से कम खुद से दुनिया के साथ नहीं तो कम से कम खुद के साथ सचे बनिये दुनिया के साथ भी आप इसे अपना सकते हैं ये बहुत ही शांदार होगा पर अगर वो आपके लिए संभव नहीं है तो खुद के साथ बिलकुल सचे बनिये आप देखेंगे कि जीवन बहुत सुन्दर हो जाएगा अब ये वास्तु मुझे पता नहीं है कि आप केवल उस पूजा की बात कर रहे हैं जो प्रवेश के दिन की जाती है या इमारत को बनाने के तरीके की हाउस वामिंग एक चीज है देखिए एक बात ये है कि जब नई इमारते बनाई जाती हैं हमेशा नहीं कभी कभी जब नई सनरचनाओ का निर्मान किया जाता है तो कभी कभी कुछ कारणों से कुछ नकारात्मक हवाएँ वहाँ फस सकती है तो इसके पीछे विचार ये है कि जब द्वारा एक नई सकारात्मक उर्जा का निर्मान हो और हवन का भी कुछ प्रभाव हो अकनी होत रोरण्य चीजों से वातावरण कुछ हद तक साफ होता है हाँ सबसे बढ़कर आप एक नए स्थान पर जा रहे हैं और आप कोई ऐसे व्यक्ति नहीं है जो इन सबसे परे हैं नहीं आप कोई ऐसे व्यक्ति हैं जो इतने जागरुक हैं कि किसी चीज को देखकर समझ जाएं कि वो क्या है आप जागरुकता की उस थिती में नहीं है इसलिए आपको कोई नई जगाह में प्रवेश करने के लिए एक मांसिक प्रोचसाहन की भी आवश्यक्ता है क्योंकि आपकी मूल भावना डर है कृपिया देखें आपकी सबसे बुनियादी भावना डर है तो कोई भी छोटी सी बात आपके जीवन को परिशान कर सकती है आप एक नए घर में आते हैं और पेंट की गंदिया किसी और वज़ाय से आप सो नहीं पा रहे हैं और अब आप सोचने लगते हैं कि ये क्या है मेरे पुराने घर में मैं ठीक से सो रहा था नए घर में भूत हो सकता है आप बरबाद हो जाएंगे हैं? आप खत्म हो जाएंगे बहुत सारे लोग कभी भी उस एक विचार से खुद को निकाल नहीं पाते वे बस और आगे बढ़ते रहते हैं सोचते रहेंगे और खुद को खत्म कर देंगे तो इस तरह ये थोड़ी सफाई करता है और इसके पीछे कुछ विज्ञान भी है ध्वनियों के कुछ उचारण और गंधों से वहाँ एक निश्चित वातावरण बनता है और आप उस सफेद कद्दू को बानते हैं क्योंकि वो बहुत ही प्रानिक है उसमें प्रान गूंचते हैं तो धीरे धीरे सकारात्म कूर्जा फैलती है पर अगर आप इसे अपने पेट में डालें तो ये और भी भेतर होता है आप जानते हैं मंदिर निर्मान के इस विज्ञान को एक बड़ी उचाई पर ले जाया गया है देखिए आपको ये समझना चाहिए कि भारतिय मंदिर कभी भी पूजा या प्रार्थना स्थल के रूप में नहीं बनाए गए थे यदि आप मंदिर जाते हैं तो किसी ने आपको प्रार्थना करने या अपना जीवन ठीक करने के बारे में भगवान से विंती करने की परंपरा के बारे में नहीं बताया उन्होंने आप से कहा यदि आप किसी मंदिर में जाते हैं तो आपको वहाँ थोड़ी देर बैठना चाहिए है ना क्योंकि ये स्थान उर्जा के केंद्र हैं वे परार्थना के स्थान नहीं हैं किसी भारतिय मंदिर में कभी भी कोई परार्थना नहीं करवाता है ना देखिए मान लीजिए कोई दूसरा पूजा का स्थान हो तो वहाँ कोई परार्थना कराता है भारती ये मंदिर कभी भी किसी भी समय कोई ऐसी जगा नहीं थे क्योंकि इन्हें एक उर्जा केंद्र के रूप में बनाया गया था न कि प्रार्थना के स्थान के रूप में अपना दिन शुरू करने से पहले आप नहाते हैं, वहां जाते हैं वहां बैठते हैं और फिर बाहरी दुनिया में जाते हैं, ये पबलिक बैटरी चार्जिंग स्थान की तरह है और ये भी कहा जाता है, अगर आप आध्यात्मिक मार्ग पर हैं, तो आपको रोज मंदिर जाने की ज़रूरत नहीं है कि आपको ये पता है, हाँ कि आप इस बारे में जागरुक हैं, जो लोग आध्यात्मिक मार्ग पर हैं, उन्हें हर दिन मंदिर जाने की ज़रूरत नहीं है क्यों? क्योंकि उनके पास खुद को चार्ज करने के तरीके हैं फिलाल आप प्राणायम या ध्यान कर रहे हैं, ये खुद को चार्ज करने के तरीके हैं आपको सारवजनिक चार्जिंग स्थान पर जाना आवश्यक नहीं है आपके पास अपना नेजी चार्जर नहों तो आप सरवजनिक बूत पर जाकर खुद को चार्ज कर सकते हैं जब मंदिर का आकार, बहरी परिक्रमा, गर्ब ग्रह, आकरती और आकार, मूर्ती की आकरती और आकार, मुद्राएं जो मूर्ती धारण करती है, इनको प्राण प्रतिष्ठित करने के लिए जिन मंतरों का उप्योग किया जाता है, यदि ये सभी चीज़ें ठीक से मेल खाती हैं, तब इनके चारों और उर्जा का एक बहुत मजबूत क्षेतर होगा, आप बस वहाँ जाईए, वहाँ बैठिए, उन्हें आत्मसनात कीजिए और आजाईए, या आपके लिए बखवास करने का समय नहीं है, या किसी और के करने का, आपको बस वहाँ चुपचा बैठना है, और वहाँ जो भी है, उसे आत्मसनात करना है, हमने ज्यादातर मंदि फिर खत्म हो गए हैं केवल पथर बाकी रह गए हैं। ये पथर को दिव्यता में बदलने का विज्यान था पर अगर आप अंजान है, तो आप दिव्यता theology फिर प्रमात्मा बनाया जाए इसका पूरा विज्ञान है इसे इस तरह से क्रियाशील करने के लिए कि ये आपसे बहुत अधिक और बड़ी संभावना बन सके पर शायद आप बस इसे तबाह कर दें। बनाया गया है इसमें जबरदस्त महनत लगी है एक तरह से जो मैं अभी कर रहा हूँ वो मेरा काम नहीं है मैं मूल रूप से मैं सिर्फ लिंगम को प्रतिष्ठित करने आया था कुछ और हो जाने के कारण मैं इसमें शामिल हो गया और मैं थोड़े समय कुछ समय बिता रहा वरना मेरा बुनियादी काम सिर्फ ये करना था मेरा कभी भी प्रांड प्रतिष्ठा के बाद रहने का कोई इरादा नहीं था हमेशा से योजना यही थी कि प्रतिष्ठा होते ही मैं चला जाओंगा कुछ कारणों से मैं रुका रहा और चीज़े चल रही है आप बस इस की हड़ी को हिला देगा यह स्पंदन इतना शक्तिशाली है क्योंकि इसे इस तरह से प्रतिष्ठित किया गया है इस प्रांड प्रतिष्ठा को आप नश्ट नहीं कर सकते यह पत्थर लिंगम पर निर्भर नहीं है पत्थर लिंगम का उपयोग केवल मचान के रूप में एक उर्जा लिंगम बनाने के लिए किया गया था यह स्थापित हो गया है यदि आप चाहें तो हम पत्थर के लिंगम को हटा सकते हैं तब भी इसकी गुणमत्ता नहीं बदलेगी सातों चक्रों को ठीक से स्थापित और बंद किया गया है यह अविनाशी है अगर आप इस ग् प्रूप को नश्ट नहीं कर पाएंगे यह ऐसा है यह योग विद्या में एक संपूर्ण विज्ञान है यह एक बहुत ही गहरी विज्ञान है कि इसे कैसे बनाया जाए जो लोग प्राण प्रतिष्ठा के प्रक्रिया के दौरान वहां मौजूद थे जो लोग इसके गवा हैं सिर्फ वे जानते हैं कि अविश्वसनिय चीजें हुई हैं अब अभी आपकी उर्जा शरीर से इतनी जुड़ी हुई है कि आप इससे बहुत कम चीजें कर सकते हैं यदि आपका शरीर के साथ संपर कम से कम हो जाए तो आप बहुत कुछ कर सकते हैं यह ऐसा है मान लीज तो इससे 20 परतन बना सकते हैं क्योंकि मिट्टी अभी लचीली है और आप इस पर काम कर सकते हैं। तो समाधी की अवस्था का मतलब है ये उस चरण पर वापस जा रहा है जहां मिट्टी अभी लचीली है और आप इसका इस्तमाल कर कुछ और चीज़ें बना सकते हैं। आम तोर पर जब लोग समाधी की स्थिती में होते हैं, तो हम उनकी रक्षा करते हैं, हम उन्हें बहुत सनरक्षित वातावरन में रखते हैं, क्योंकि छोटी मोटी बाधा से वे शरीर छोड़ सकते हैं, कोई व्यक्ति समाधी की गहरी स्थिती में हैं, आप बस ऐसा करते हैं, वो शरीर छोड़ सकता है क्योंकि ये इतना सूक्षम है थोड़ी सी हलचल से ऐसा हो सकता है इसलिए लोगों को उस अवस्था में रहने के लिए प्रतिष्ठित करने और शारिरिक रूप से सक्रिय होना सिखाने के लिए जबरदस ट्रेनिंग की जरूरत है मुझे सही तरह से लोगों की तलाश करने और उन सभी को एक साथ लाने और धीरे धीरे इस थिती को तयार करने में 20 साल लग गए आप इसका अनुभव अवश्य करें अपने जीवन में आपको इसका एक बार जरूर अनुभव करना चाहिए ये कुछ ऐसा है जिसे आपको जरूर देखना चाहिए आपको किसी भी चीज़ पर विश्वास नहीं करना है आप बस वहाँ जाकर बैठिए आप देखेंगे ये आपको खुद में समा